तो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज के इस वीडियो में आप सभी को यह बताने वाला हूं कि Jharkhand Police कांस्टेबल 4919 पदों के लिए अगर आपने आवेदन किया है तो इस भर्ती में बहुत ही बड़ा बदलाव होने जा रहा है। वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको जानकारी मिल सके। अगर आप भी 10 किलोमीटर रनिंग लगातार कर रहे हैं, सुबह शाम कर रहे हैं, तो आप बंद कर दीजिए रनिंग। अभी के लिए आप सभी रनिंग बंद कर दीजिए, क्योंकि आपके रनिंग में ही यहाँ पे बदलाव होने वाला है। क्या होने वाला है, प्रोसेस कहाँ तक पहुंचा है और किसको देखकर यह बदलाव किया जा रहा है और बदलाव में क्या-क्या बदलाव होंगे, हर चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो अगर आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो आपको सारी जानकारी मिलेगी। कहीं ऐसा मत करना आप सभी वीडियो स्किप करके चले जाओ और बाद में कमेंट करते रह जाओ आपने वीडियो में क्या बताया है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक आपको जरूर देखना है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Jharkhand Police कांस्टेबल की यहाँ पे भर्ती आई जो कि चार हज़ार नौ सौ उन्नीस वैकेंसी आई और इससे पहले यहाँ पे उत्पाद सिपाही भर्ती आई हुई थी पाँच सौ तिरासी पदों पर। उत्पाद सिपाही का भर्ती यहाँ पे 22 अगस्त से शुरू हो गया जो कि 4 सितंबर तक फिजिकल चलने वाले हैं। इसी बीच यहाँ पे उत्पाद सिपाही में जिस प्रकार से बच्चे फिजिकल दे रहे हैं और फिजिकल के दौरान बहुत सारे बच्चे यहाँ पे बेहोश हो रहे हैं, कितने बच्चे यहाँ पे अपने दम तोड़ चुके हैं। तो इस इन सारी कंडीशन को देखते हुए, ये सारी चीज़ों को देखते हुए भर्ती बोर्ड ने यहाँ पे बहुत ही बड़ा फैसला लिया है। क्या फैसला है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला सभी के लिए, तो वीडियो जरूर देखिएगा आप सभी, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं उत्पाद सिपाही की पाँच सौ तिरासी पदों पर जो भर्ती आई वो यहाँ पे 22 अगस्त 2024 से फिजिकल शुरू हुआ और यहाँ पे 4 सितंबर तक फिजिकल चलने वाले थे। इसी बीच हुआ क्या कि Jharkhand Police कांस्टेबल जो उत्पाद सिपाही भर्ती थी उसका एडमिट कार्ड अचानक जारी हुआ और अचानक जारी होने की वजह से बच्चे प्रैक्टिस किए नहीं थे और रनिंग था 10 किलोमीटर। सीधे वो क्या किए, सीधे चले गए ग्राउंड में, मतलब सीधे चले गए भर्ती देखने और भर्ती देखने गए, वहां पर उनको बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ा। वहीं अगर 4919 पोस्टों पर जो वैकेंसी आई थी कांस्टेबल की Jharkhand Police में, अगर उसका फिजिकल आया होता तो बच्चे कोई दिक्कत नहीं थी, उसकी तैयारी बहुत जम के कर रहे हैं। लेकिन उत्पाद सिपाही की तैयारी कोई नहीं कर रहा था। इस वजह से यहाँ पे बहुत सारे बच्चे भर्ती के दौरान यहाँ पे बेहोश हो रहे हैं, बहुत सारे बच्चों ने अपना दम तोड़ दिया है। तो इन सारी कंडीशन को देखते हुए भर्ती बोर्ड यहाँ पर एक बड़ा फैसला ये लेने वाली है कि आपके फिजिकल में बदलाव को लेकर एक पत्र लिखकर वो यहाँ पे मुख्यमंत्री को सौंप दिया गया है। अगर देखा जाए तो Jharkhand Police कांस्टेबल में 10 किलोमीटर रनिंग पहले नहीं था। 2016 के पहले क्या होता था मैं आपको वो बताने वाला हूं। आप पेपर कटिंग भी यहाँ पे देख सकते हैं कि इस पेपर कटिंग में क्या लिखा गया है। 2016 से पहले जो भी भर्तियां Jharkhand Police कांस्टेबल में होती थी उसमें रनिंग आप सभी का 1600 मीटर होता था और आप सभी को 6 मिनट के अंदर पूरा करना था, ठीक है। वहीं अगर देखा जाए तो आप सभी का लॉन्ग जंप और हाई जंप ही रखा गया था। लेकिन 2016 में जो सरकार बदली उसके बाद नई सरकार आई, तो नई सरकार का मतलब यह है कि आप सभी के फिजिकल में भी बदलाव कर दिया गया। फिजिकल में क्या बदलाव किया गया कि आपके हाई जंप लॉन्ग जंप सबको काट दिया गया, यहाँ तक कि रनिंग को भी हटा दिया गया और रनिंग आप सबका कर दिया गया यहाँ पर पाँच दस किलोमीटर एक घंटे के अंदर कंप्लीट करना है, ये चीज़ें बता दी गई। और जब से ये चीज़ें बताई गई तब से बच्चे और ज़्यादा यहाँ पे खुश हो गए कि चलो हमको सिर्फ यहाँ पे रनिंग करना पड़ेगा, हाई जंप लॉन्ग जंप कट चुका है। लेकिन देखा जाए तो हाल ही में उत्पाद सिपाही फिजिकल हो रहा है, इसमें बहुत सारे बच्चे बेहोश हो रहे हैं, बहुत सारे बच्चे अपना जीवन से हाथ धो रहे हैं। तो इन सारे चक्करों को देखते हुए अब यहाँ पे भर्ती बोर्ड ने मुख्यमंत्री को एक पत्र लिख के दिया है कि आखिर इस फिजिकल में अगर जो आगे आने वाला जो भर्ती है 4919 पद Jharkhand Police कांस्टेबल की, इस भर्ती में फिजिकल में अगर हो सके तो आप बदलाव जरूर कर दीजिए, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा यहाँ पे कष्ट में हैं। अगर देखा जाए दस किलोमीटर रनिंग कम नहीं होता, क्योंकि दस किलोमीटर बच्चों को लगातार दौड़ना पड़ेगा, ये अपने आप में एक बड़ी बात है, जिसके अंदर कैपेसिटी है, जो पहले से तैयारी कर रहा है चार पाँच महीने से वही इस रनिंग को क्वालिफाई कर सकता है, बाकी लोग क्वालिफाई नहीं कर सकते। तो इन सारी चीज़ों को लेकर भर्ती बोर्ड ने पत्र सौंप दिया है। अब वहां से क्या चीज़ें आती हैं, क्या इस पर मंजूरी मिलती है या फिर नहीं मिलती है, ये तो आपको आगे आने वाले समय में जानकारी मिल पाएगी। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूं, आप चैनल सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपको सारी जानकारी समय समय पर मिलती रहेगी। अगर आपने चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पदों के लिए फॉर्म को अप्लाई किया Jharkhand Police में, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आगे आने वाले समय में जब इसका फिजिकल शुरू होगा तो इसी चैनल के माध्यम से आप सभी को फिजिकल सेंटर से लाइव वीडियो दिखाया जाएगा, कितने बच्चे फेल हो रहे हैं, कितने बच्चे पास हो रहे हैं, कितने बच्चे पहुंच रहे हैं, कितने बच्चे फिजिकल छोड़ रहे हैं। सारी अपडेट आप सबकी, ग्राउंड की अपडेट आप सबको इस चैनल के माध्यम दी जाएगी। तो इसलिए आज ही आप सभी चैनल सब्सक्राइब करिए और अपने बेल आइकन ऑल पे जरूर प्रेस कर लें, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ये सारी चीजें होने वाली है, ठीक है। अगर भर्ती में बदलाव होते हैं तो क्या होगा, देखिए अगर भर्ती में बदलाव होते हैं तो आपके फिजिकल में बदलाव किया जाएगा। फिजिकल में जो आप सभी के दस किलोमीटर रनिंग है, अगर मुख्यमंत्री तरफ से अगर इस पर विचार किया जाएगा और इस पे अगर मंजूरी मिल जाती है, भर्ती बोर्ड ने जो भी लिख के भेजा है, अगर इस बात पर अगर मंजूरी मिल जाती है तो दो हज़ार सोलह के पहले जो भी Jharkhand Police कांस्टेबल में जिस प्रकार से फिजिकल होता आ रहा था वैसे ही फिजिकल आप सभी का होगा। दस किलोमीटर रनिंग को हटा दिया जाएगा अगर मंजूरी मिलती है तो दस किलोमीटर रनिंग हटा दिया जाएगा, आपकी रनिंग सोलह सौ मीटर हो जाएगी और छः मिनट के अंदर आपको सोलह सौ मीटर रनिंग क्वालिफाई करना होगा। इसी बीच आप सभी का हाई जंप और लॉन्ग जंप भी इसमें डाल दिया जाएगा, साथ में गोला फेंक भी आप सभी का डाला जाएगा। आप सभी जानते हो जो घुमा के फेंका जाता है गोला, वो वाला गोला, ठीक है, जिसमें बिहार पुलिस में अभी मांगा जा रहा है। इस प्रकार से आपकी Jharkhand Police में हो सकता है। और आप सभी जानते हैं जब भी किसी भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होता है उसमें साफ साफ लिखा होता है कि इस भर्ती को कभी भी रद्द किया जा सकता है, वैकेंसी को घटाया बढ़ाया जा सकता है और सिलेक्शन प्रोसेस में बदलाव भी किया जा सकता है। ये चीज़ें हमेशा नोटिफिकेशन में लिखा होता है। तो अगर जब भी बदलाव होगा तो आप सभी को यहाँ पे वेबसाइट पर, जेएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस देखने को मिलेगा। तो इसलिए आपको चिंता नहीं करना है। जैसे भी कोई भी इस पर सूचना मिलती है तो मैं आप सबके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा। और फिजिकल आप सभी का डिले नहीं होगा। Jharkhand Police कांस्टेबल चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पदों जो फिजिकल है वो डिले नहीं होगा। इसी महीने के लास्ट तक आप सभी के फिजिकल यहाँ पे शुरू होने वाले हैं। आप अगर तैयारी नहीं कर रहे हैं, तैयारी में लग जाइए। मैं तो यही बोलता हूँ कि आप सिर्फ पाँच किलोमीटर रनिंग करिए, ठीक है। इसमें पूरा पूरा चांसेस है कि बदलाव हो सकता है, ठीक है, सरकार तरफ से मंजूरी मिल सकती है। इसमें सबसे बड़ी कारण क्या है कि एक एविडेंस जो है, जिसे बोल सकते हैं उदाहरण जो रखा गया है उत्पाद सिपाही का, इसमें बहुत सारे बच्चे बेहोश हुए हैं, बहुत सारे बच्चों ने अपना दम तोड़ा है। तो इस वजह से यहाँ पे ये बदलाव जो है आगे आने वाली भर्ती में हो सकता है। Jharkhand Police कांस्टेबल चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पदों में ही ये चीज़ें लागू हो सकती है कि रनिंग आप सबका सोलह सौ मीटर हो जाए। फिलहाल कितने भाई चाहते हैं कि रनिंग सोलह सौ मीटर हो और कितने भाई चाहते हैं कि नहीं रनिंग दस किलोमीटर ही होना चाहिए, आप सभी कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा और हमारे telegram channel को जरूर ज्वाइन करिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। आगे आने वाले समय में जो भी अपडेट होगा मैं आप सभी को हमेशा चैनल के माध्यम बताता रहूंगा। इसलिए आप सभी एक वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा ताकि मेरा भी हौसला यहाँ पे बुलंद हो और मैं आप सभी को नई नई अपडेट चैनल के माध्यम से हमेशा देता रहूँ। ठीक है, फिलहाल तैयारी आप सभी करते रहिए, तैयारी में आपको पीछे नहीं हटना है। और वो वही बच्चे हैं जो बेहोश हो रहे हैं, जिनके पास प्रैक्टिस नहीं थी, जो बच्चे प्रैक्टिस नहीं किए थे। उत्पाद सिपाही में लगभग बच्चे ऐसे थे जो प्रैक्टिस नहीं किए थे, उनको पता ही नहीं था उत्पाद सिपाही फिजिकल का होगा, कोई इस पर कोर्ट केस हो गया था। इसलिए यहाँ पे लोग बच्चे चार हज़ार नौ सौ उन्नीस पदों की ही तैयारी कर रहे थे Jharkhand Police की। ठीक है, उत्पाद सिपाही का जो सिर्फ उत्पाद सिपाही के लिए जो फॉर्म अप्लाई किया था वो उसकी तैयारी नहीं कर रहा था। इस कारण से यहाँ पे बच्चे अचानक पहुंचे फिजिकल के लिए। और यहाँ पे आप सभी जानते होंगे कि दौड़ने के लिए जो इंजेक्शन वगैरह लगता है, बच्चे बहुत फास्ट रनिंग क्वालिफाई करने के लिए ये सारी चीज़ें भी सेवन करते होंगे। मुझे इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है, लेकिन अगर मान लो करते हैं तो यही सब कारण है बेहोश होने का। ठीक है, तो उनको ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए, अपने ताकत, अपने हिम्मत और अपने कैपेसिटी को देखते हुए ही उनको रनिंग करनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही ध्यान में रखना है। बाकी जो कुछ होगा मैं आप सभी को समय समय पर अपडेट करता रहूँगा। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।